हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज मैं बनाने जा रहा हूँ एक नई वीडियो। तो गाइस आज की वीडियो होने वाली creta के ऊपर। तो creta के मैं से फाइव आपको Positive Points बताऊंगा, अगर वो आपकी checklist में है तो ये गाड़ी आपके लिए ही बनी है, आपको ये गाड़ी बिना सोचे समझे ले लेनी चाहिए। Five positive points with one bonus point मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस आइए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। लाइक गाइस जरूर कर देना, आप देखो कितनी गर्मी में वीडियो शूट हो रही है। तो पहला पॉइंट इज, अगर आपको स्पेस चाहिए गाड़ी में तो आपको जो स्पेस creta में मिलता है, मतलब अगर आप जैसे आ, मैंने इको स्पोर्ट ली और इको स्पोर्ट का टॉप एंड वेरिएंट एंड अगर आप creta का सेकंड वेरिएंट लेने जाते हैं तो आपको ऑलमोस्ट सेम प्राइस ब्रैकेट में वो दोनों मिलेंगे। एंड अगर आपकी प्रायोरिटी है कि आप एक फैमिली कार जिसमें आपकी फाइव मतलब पाँच लोगों की फैमिली है और हेल्दी लोग बैठते हैं एंड आपका ट्रैवलिंग हाईवे ट्रैवल बहुत ज़्यादा है और आपको बूट स्पेस भी अच्छा चाहिए, तो creta आपके लिए एकदम खरी उतरेगी। इसमें जो आपको स्पेस मिलता है इतना अच्छा मिलता है कि छः साढ़े छः फीट का बंदा भी अगर पीछे बैठा है ना, जैसे मैं बैठा हूँ और मेरे पीछे बैठा है, उसके बाद भी उतना इतना लेग स्पेस उसमें आराम से बचेगा। इतना भरपूर स्पेस आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। दूसरा इसका Positive पॉइंट है कि जो इसके सस्पेंशन Hyundai के हमेशा से सस्पेंशन थोड़े सॉफ्ट साइड रहते हैं, बट creta के थोड़े उन्होंने मतलब अब बैलेंस आउट करते जा रहे हैं कि आपको सॉफ्ट और हार्ड के मतलब बीच का पॉइंट मिलेगा। तो जो creta जो Hyundai है उनकी जो सिटी राइड कंफर्ट है कि आप सिटी में जब भी किसी गड्ढे के ऊपर से जा रहे हैं या ख़राब रोड के ऊपर से जाते हैं तो गाड़ी के अंदर बिल्कुल भी आपको फील नहीं होंगे, वो आपकी गाड़ी एकदम ग्लाइड होते हुए एकदम उसके ऊपर से चली जाती है। तो ये एक सेकंड फीचर है कि अगर आप सिटी में बहुत चलाते हैं एंड आपका थोड़ा बैड पैच ऑफ रोड है, creta की ग्राउंड क्लियरेंस भी अच्छी है, ऊंची गाड़ी है, एसयूवी है, तो मतलब आपको ख़राब रोड पे अगर आप अपने गांव वगैरह में कहीं भी जा रहे चलाने तो आपको अंदर गड्ढे बिल्कुल भी फील नहीं होंगे एंड एकदम आराम से वो निकल जाएगी एंड कहीं नीचे लगेगी भी नहीं, क्योंकि आपको ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी अच्छी मिलती है। Third point is engine options. मतलब जहां कंपनियां बी एस सिक्स आने के बाद अपने मतलब इंजन्स को कम करती जा रही है, जैसे किसी ने डीजल बंद कर दिया या कोई पेट्रोल का ही मतलब दूसरा ले आया बट कम पावर का एंड वही पूरे सेगमेंट में चला रहे हैं। वहीं creta में आपको तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं। पहला इंजन जो ऑप्शन आपका वो है 1.5 लीटर पेट्रोल, उसके बाद बी एस सिक्स कंप्लाइंट आपको डीजल इंजन मिलेगा अगर आपकी रनिंग काफ़ी ज़्यादा है और आपको थोड़ी इकोनॉमिकल चाहिए अपने पॉकेट पे, आपको महंगी ना पड़े चलानी, तो आपके लिए पास 1.5 लीटर डीजल का ऑप्शन है जिसमें कि आपको टॉर्क बहुत अच्छा मिलता है और जो आपकी भागती गाड़ी वो बहुत अच्छी भागती है। और अगर आप बिल्कुल एंथुजियास्ट है, मतलब आपको डीजल नहीं चाहिए, आपकी रनिंग भी कम है और कभी-कभी आप हाईवे पे जा रहे हो और आपको ऐसा चाहिए कि जब भी मैं एक्सेलेटर दबाऊँ गाड़ी मेरी भागे, तो 1.4 लीटर का टर्बो चार्ज आपको पेट्रोल इंजन मिलेगा। पेट्रोल टर्बो चार्ज इंजन है जो कि नया आया है creta में, पहले नहीं आता था, अब आना शुरू हो गया है।
ऐसे ही मतलब ये तीन इंजन ऑप्शन आपको इसमें मिलते हैं। तो मतलब आपकी चॉइस, मतलब आपको जैसा आपको नीड है, अगर आपकी कम चलती है और आपको मतलब नॉर्मल चलाने के लिए चाहिए तो 1.5 लीटर पेट्रोल, आपकी रनिंग बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल चाहिए और थोड़ा टॉर्क और पावर भी चाहिए तो 1.5 लीटर डीजल, और आप एक एंथुजियास्ट हैं और कम रनिंग भी है मगर आपको चलानी भी अच्छे से तो 1.4 लीटर पेट्रोल इंजन आपके लिए बहुत अच्छा, 1.4 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है, वो जाके आप ले सकते हो। तो मतलब वैरायटी ऑफ इंजन आपको creta के साथ देखने को मिलते हैं। फोर्थ पॉइंट की यहाँ बात करें तो फीचर लोडेड। अगर आप टॉप एंड वेरिएंट की तरफ जा रहे हैं तो आपको जो चीज़ आपको अपनी गाड़ी में चाहिए, जो फीचर आपको अपनी गाड़ी में चाहिए वो आपको मिलेगा। एक दो फीचर मैं मानता हूँ जैसे कि आपको सेल्टॉस में मिलते हैं वो इसमें नहीं मिलते, but almost 90 to 95% feature जो एक नॉर्मल इंसान को चाहिए वो आपको इस गाड़ी में मिलेंगे। आपको पैनोरामिक सनरूफ मिलेगा, आपको 6 एयर बैग्स मिलेंगे, आपको एलईडीज़ मिलेंगी आगे। तो लाइटिंग सेटअप, और लाइटिंग सेटअप की बात कर रहा हूँ तो आपको बेस वेरिएंट से ही आपको प्रोजेक्टर सेटअप मिलता है, तो जो कि बहुत अच्छी चीज़ है कि मतलब इन्होंने नॉर्मल हेलोजन बल्ब्स दिए ही नहीं है, तो आपको प्रोजेक्टर सेटअप सेटअप मिलता है, वो अच्छी चीज़ है। आपको इसमें एयर प्योरीफायर मिलता है, आपको सेफ्टी के जितने फीचर आप सोच सकते हो आपको मिलेंगे, ट्रैक्शन कंट्रोल मिलेगा, ये सब आपको मिलेंगे, वायरलेस चार्जिंग मिलेगी। तो मतलब आप, आपको जो आप फीचर आप सोच सकते हो ना तो वो फीचर आपको मिलेगा। आपको क्रूज कंट्रोल हो गया, आपका TPMS हो गया। तो टॉप एंड वेरिएंट की तरफ आप जाते हो तो ऑलमोस्ट आपको सारे फीचर मिलेंगे। तो फीचर लोडेड ही आपको गाड़ी आती है। एंड आप एक वो है कि आपको अपनी गाड़ी में मतलब फुली लोडेड गाड़ी चाहिए तो, तो ये गाड़ी आपके लिए है, आप एकदम ले, ले सकते हैं। एंड इसका हॉर्न भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। हॉर्न जब आप बजाते हैं तो एकदम तेज़ आवाज़ है एंड काफ़ी अच्छी लगती है, तो वो भी मुझे इसमें अच्छा लगता है। तो गाइस फिफ्थ पॉइंट जो है कि जनरली जो डीजल इंजन्स आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा हार्श होते हैं, उनमें नॉइज़ होती है, आपको कैबिन के अंदर वाइब्रेशन फील होगी, गियर लीवर पे वाइब्रेशन फील होगी। बट इसका जो 1.5 लीटर डीजल इंजन है वो आपको ऑलमोस्ट पेट्रोल जैसा फील होगा। मतलब आपको लो एंड से ही बहुत अच्छा टॉर्क मिलता है, ये नहीं कि आपको वेट करना है 2000 के बाद आपको टॉर्क मिलेगा, वो सब कुछ नहीं। आपको इनिशियल लेवल से ही बहुत अच्छी पावर मिलती है, सिटी के लिए बहुत अच्छा है। एंड जो अंदर आप मतलब इंसुलेशन इतनी अच्छी है, वाइब्रेशंस इतनी कंट्रोल्ड है कि आप मतलब अगर फर्स्ट टाइम कोई है ना जो मतलब ज़्यादा गाड़ी नहीं चलाता है वो, तो मतलब वो आरपीएम मीटर देख के आप बता सकते हो, बट उसको नहीं पता चलेगा कि आप डीजल में बैठे हुए हो आप पेट्रोल में बैठे हो, क्योंकि लो एंड टॉर्क अच्छा है, वाइब्रेशन नहीं है, नॉइज़ नहीं है, हार्शनेस नहीं है एंड पावर भी अच्छी देता है। तो बहुत अच्छा वो आ, मतलब डीजल इंजन इसका काफ़ी रिफाइंड, काफ़ी अच्छा है। मैं भी आपको स्टार्ट करके भी आपको एक अभी यहाँ पे एक, इसके बाद एक क्लिप दिखा देता हूँ जिसमें आप अंदर खुद फील करना कितनी आवाज़ है, एंड मैं बाहर जाके भी आपको वो साउंड सुना दूंगा। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे अभी की लगा दी है, ये मैंने स्टार्ट करी, मैंने क्लच दबाया। एक बार मैं एसी बंद कर देता हूँ जिससे कि एसी की नॉइज़ आपको ना लगे।
ये आपकी गाड़ी स्टार्ट है। तो गाइज़ ये गाड़ी स्टार्ट है, आप मतलब गियर लीवर देखो, बिल्कुल बिल्कुल वाइब्रेशन नहीं है, स्टीयरिंग पे कोई वाइब्रेशन नहीं है, नॉइज़ नहीं है। हल्का सा मैं रेव भी करूं तो आपको वो डीजल वाली हार्शनेस नहीं आएगी। और अब मैं बाहर जाके आपको लास्ट एसी चला के भी दिखा देता हूँ मैं। एसी चलाने के बाद भी ऐसा नहीं है गाड़ी में वाइब्रेशन आ गई हो या एकदम वो हो गया हो, एकदम सही पेट्रोल इंजन वाली बात आपको मिलेगी। और अगर बाहर जाके मैं आवाज़ सुनाऊँ आपको तो गाइस देखो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, एकदम साइलेंट इंजन है। तो इस चीज़ की मैं बात कर रहा था कि काफ़ी रिफाइंड आपको काफ़ी कंट्रोल सारी चीज़ें मिलती है। एंड ये आपका प्रोजेक्टर सेटअप हो गया जो आपको बेस वेरिएंट से ही मिलता है। गाइस जो लास्ट बोनस फीचर जो मैं आपको बता रहा था वो ये है कि आपको Hyundai का जो मतलब रिलायबिलिटी है, जो Hyundai की कनेक्टिविटी है, जो Hyundai के सर्विस सेंटर्स है, आप कहीं भी जाओ, किसी भी विलेज में हो, आपको वहाँ पे कहीं ना कहीं Hyundai का सर्विस सेंटर मिल जाएगा। एंड जो मैकेनिक्स है वो भी आपको बाहर मिल जाएंगे। आपको ऐसा नहीं होगा कि आपको मैकेनिक नहीं मिल रहा या आपको कोई स्पेयर पार्ट नहीं मिल रहा, तो ऐसी कोई दिक्कत आपको creta के साथ नहीं आने वाली है। तो Hyundai का जो ये आपका कनेक्शन है, मतलब कि इतने सारे सर्विस सेंटर्स हैं, स्पेयर पार्ट्स मिल जाएंगे, बाहर मिल जाएंगे, कहीं मिल जाएगा, तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है। एंड उसके साथ रीसेल वैल्यू आपको मतलब Hyundai की कार्स की बहुत अच्छी मिलेगी। मतलब आप जब अगर पाँच छः साल अपनी गाड़ी चलाते हो उसके बाद बेचने जाओगे तो ऐसा नहीं होगा कि बहुत ज़्यादा वैल्यू टूट जाएगी, आपको एक डिसेंट सी रीसेल वैल्यू मिल जाएगी जो आपको मारुति के मतलब मारुति से थोड़ी आपको कम मिलेगी, बट और जो ब्रांड्स इंडिया में चल रहे हैं उनसे आपको काफ़ी अच्छी इसकी रीसेल वैल्यू मिल जाएगी। तो ये एक बोनस पॉइंट था जो मैं ऐड करना चाहता था। तो गाइज इस वीडियो के लिए तो था, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन जरूर दबाएगा जिससे आपको मिले नोटिफिकेशन सबसे पहले। लाइक गाइज जरूर कर देना। आप देखो कितनी गर्मी में वीडियो शूट हो रही है। तो गाइज आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में फॉलो करने के लिए लिखिए shivam gupta vlogs, डिस्क्रिप्शन में मिल, लिंक मिल जाएगा, स्क्रीन पे फ्लैश होगा मेरा इंस्टाग्राम चैनल का नाम, वहाँ जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं for all the latest update. Similarly आप ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। ट्विटर पे फॉलो करने के लिए लिखिए शिवम जी व्लॉग्स, यहाँ पे लिखा आ रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उसका भी, वहाँ जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।